दोस्तो यह एक प्रेत बच्चे की कहानी है नाम और जगह कालपनिक है इसे बदल दिया गया है अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सुस्क्राइब नहीं किया है तो कृप्या लाल बला बटन दवाएं फ्री हैं पैसे नहीं लगते हैं हर दिन आपको एक नई होरण कहानी को हमारे चैनल पर मिलती है वेल-वल आइकन को अश्य दवाएं ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहें नंद्री राहों से बहुत प्यार करते थे दोनों आपस में बहुत प्यार करते थे दोनों दूसरे को टूट कर चाहते थे हमेसा मिलने का बहाना डुना करते थे प्रेम संभव नहीं है और वो भी इर्ष्टिदार थे सगे तो थोड़ी सी बात खटक रही थी उन लोगों को एक दिन जमानी का जोस था दोनों बहग गए सालिक शंबंद बन गया दोनों का पाच्छे महिने तक तो शब ठीक ठाक था कोई समस्या नहीं हुई पर छटमे महिन के बाद जब पता चला नंदनी को मा को नंदनी मा बनने वाली है तो घर वाले काफी परेशान हो गए क्यों ना हो बदनामी होगी क्या करें पुरा गाउन को थोथू करेगा तो उन्होंने एक फैसला लिया कि इस बच्चे को मार दिया जाए रात में उन्होंने नंदनी को दवा खिलाई और बच्चे को मार दिया घर के पीछे नंदिनी की मा ने उस बच्चे को दफन कर दिया नंदिनी की जल्दी जल्दी साधी करवादी नंदिनी अपने सस्वराल चली गई सब कुछ ठीक हो गया था कुछ दिन बाद जब नंदनी वापस अपने मई के लोट कर आई सब खुश थे सब नॉर्मल हो चुका था समान्या था एक दिन मा ने घर के पीछे किसी बच्चे की रोने की आवाज सुनी तो सोचा कि साइद कोई बच्चा होगा देखकर आती हूँ जब नंदनी की मा पीछे गई घर के पिछवत्ते में तो कोई नहीं था वहाँ पर कोई रो नहीं रहा था नंदनी की मा वापस चली आई ऐसी घटना रोज घटने रगी कभी-कभी रात में भी बच्चा बहुत रोता था और असप्रोस में कोई बच्चे भी नहीं थे नंदनी की मा के जो बच्चे थे वो पांच वरस के थे जो नंदनी का भाई था वो पांच वरस का था काभी बड़ा था ऐसे रो नहीं सकता था और असप्रोस में कोई बच्चे थे नहीं इसलिए लोग घबरा रहे थे कि आखिर ऐसा क्या है नंदनी की मा भी घबरा गई कि आखिर क्या बात है बच्चे बहुत रो रहे है पिछे एक दिन नंदनी का भाई भाई पिछवत्य में खेल रहा था घर के पिछवारे में एक आये वो बेहोस होकर वही पर गिर गया साम तक जब बच्चा घर लोट कर नहीं आया तो सब लोग उसे धूनने लगी नंदनी की मा धूनते धूनते पिछवत्य में गई घर के पिछे तो देखा के नंदनी का काफी डरावनी आखे थी नाक से कुछ खून जैसा निकल रहा था सब काफी घबरा गए उसकी नंदनी के पिता जी ने तांतरिक को बुलाना सही समझा तांतरिक को बुला कर लाया गया तांतरिक ने गंगाजल मंत उस बच्चे पे फुक कर मारे और उससे पूछा पताव क्या कर रहे हो बच्चा सिर्फ रोता रहा कुछ नहीं बोला नंदनी वहां खड़ी थी सामने वो बार-बार नंदनी की तरफ देख रहा था और सिर्फ रोये जा रहा था नंदनी काफी घबरा गई दीरे दीरे वो बच्चा नंदनी की तरफ बढ़ेने लगा चलकर सब लो बचे पर मंत्र मारे और एक बोटल जोले से निकाल कर कुछ मंत्र फुगे एक सफेद सी चीज बोटल में समा गई उसने धकन लगा कर नंदिनी को हाथ में दे दिया बोटल और नंदिनी से कहा तुम इसे चार रास्ते के बीच में दफना देना कोई सन्यासी पुरुस कोई ऐस पुरुस जो देव का दूत हो वो अगर इस पर पैर रखे गए तो इसकी आत्मा को सांती मिल जाएगी क्योंकि ये प्रेत आत्मा बन गई है किसी ने इसकी अकाल मृत्तु कर दी है तांत्रिक को समझते देर नहीं लगा था कि कुछ तो ऐसी बात है जो इस बच्चे के साथ घटी है और तांत्रिक समझ गया था कि क्योंकि बहुत सरयाम है प्रेम संबंद लोग करते हैं और ऐसे कई जगए ऐसी घटनाए घट जाती है तो मैं चाहता हूँ कि ऐसी कुरुती समाज में नहों कि हर बच्चे को जीने का अधिकार है और हर कोई जीना चाहिए इस समय में मैं इसके खिलाफ रहता हूँ हमेसा वीडियो कैसी लगी आप जरूर कॉमेंट करिएगा हमारे चैनल को सस्क्राइब करिए सेर करिए इस वीडियो को और प्रेम करें ठीक है लेकिन इस प्रकार के घटना प्रेम के साथ नहीं होनी चाहिए या किसी बच्चे के साथ ऐसी तब तक लिए हमारे अग्या भी